Hello friends, welcome to my channel learn with Mahi. आज 25 February है और आज के करंट अफेयर्स के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उससे रिलेटेड फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगी। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना और आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में बताएं। और आज के क्वेश्चंस की PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, लिंक पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन भी कर सकते हैं। वहां आपको सारी PDF एक जगह मिल जाएंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन is, Vishwabhushan Harichandan ने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है? So correct answer is D, Chhattisgarh. Chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं और छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। छत्तीसगढ़ सरकार ने रायपुर का नाम बदलकर अटल नगर कर दिया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने की घोषणा की है। छत्तीसगढ़ के सरकारी कर्मचारी अब पुरानी नई पेंशन योजना में से किसी एक का चयन कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ के निजात अभियान को IACP 2022 पुरस्कार मिला है। छत्तीसगढ़ सरकार ने टाटा टेक्नोलॉजी के साथ समझौता किया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत अधिकारों के विस्तार को लागू किया। सेकंड क्वेश्चन is, दुनिया के छठे सबसे बड़े इक्विटी बाजार के रूप में कौन भारत से आगे निकला है? So correct answer is B, Britain. Britain के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हैं और ब्रिटेन की राजधानी लंदन है और ब्रिटेन की करेंसी पाउंड स्टर्लिंग है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को यूके के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया है। जागृति यादव एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी है। यूके ने अमीरों के लिए कर में कटौती के प्रस्ताव को रद्द कर दिया है। लंदन में दादा भाई नौरोजी के घर को ब्लू प्लैक सम्मान मिला है। क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटी इंडेक्स 2023 में लंदन शीर्ष पर रहा है।
थर्ड क्वेश्चन इज, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाई कोर्ट कौन सा बना है? So correct answer is D, Kerala high court. Kerala की राजधानी तिरुवनंतपुरम है और मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन है। केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं और यहाँ की भाषा मलयालम है। केरल हाई कोर्ट ने अभी दो निर्णय मलयालम भाषा में दिए हैं। फोर्थ क्वेश्चन इज, किसे भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है? So correct answer is A, Rajeev Raghuvanshi. NITI Aayog का नया सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है। भारतीय अमेरिकी नील मोहन यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। संयुक्त राष्ट्र सामाजिक आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्ष रुचिरा कंबोज चुनी गई हैं। आईसीएआई ने अनिकेत सुनील तलाटी को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश राजेश बिंदल को नियुक्त किया गया है। फिफ्थ क्वेश्चन इज, जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर कौन सा बना है? So correct answer is C, Seattle. America की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है और राष्ट्रपति जो बाइडेन है और अमेरिका की करेंसी डॉलर है। सिक्स्थ क्वेश्चन इज, किसने Modi shaping a global order in flux नामक पुस्तक लॉन्च की है? So correct answer is B, JP Nadda. इस पुस्तक को बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने लॉन्च किया है और इस पुस्तक को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने लिखा है। सलमान रुश्दी ने अपना नया उपन्यास विक्ट्री सिटी जारी किया है। मेघनाथ देसाई ने the poverty of political economy नामक नई किताब लिखी है। मनसुख मांडविया ने breaking a viral storm India's COVID nineteen vaccine story नामक पुस्तक का विमोचन किया। शुभ्रा गुप्ता ने अपनी नई पुस्तक Irrfan Khan a life in movies की घोषणा की है। सेवेंथ क्वेश्चन इज, किस बैंक ने सिंगापुर के साथ वास्तविक समय भीम भुगतान की अनुमति दी है? So correct answer is A, SBI. SBI bank की स्थापना 1955 में हुई और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके वर्तमान चेयरमैन दिनेश कुमार खारा हैं।
एट्थ क्वेश्चन इज, संयुक्त राष्ट्र ने किसे कुपोषण समाप्त करने के अभियान हेतु प्रमुख पद पर नियुक्त किया है? So correct answer is D Afsha Khan. Ninth question is, Bharat और किस देश ने समुद्री सुरक्षा में सूचना साझा करने के लिए समझौता किया है? So correct answer is B Seychelles. Seychelles की राजधानी विक्टोरिया है और यहाँ की करेंसी सेशेल्सी रुपया है और यहाँ के राष्ट्रपति वेवेल रामकलावन है। टेंथ क्वेश्चन इज, किसने जम्मू में तैंतीसवें पुलिस व सार्वजनिक मेले का उद्घाटन किया है? So correct answer is C Manoj Sinha. Eleventh question is, Bharat का पहला एग्री चैटबॉट अमा कृषाई कहाँ लॉन्च किया गया है? So correct answer is B Odisha. Odisha की राजधानी भुवनेश्वर है और यहाँ के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं और गवर्नर गणेशी लाल हैं। यह किसानों की मदद के लिए लॉन्च किया गया है और इसको ओडिशा के गवर्नर द्वारा लॉन्च किया गया है। ओडिशा दिवस 1 अप्रैल को मनाया जाता है। पंद्रहवें हॉकी विश्व कप का उद्घाटन कटक में हुआ है। विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला ओडिशा पहला राज्य बना है। ओडिशा सरकार ने लंपी त्वचा रोग का निशुल्क टीकाकरण करने की घोषणा की। ओडिशा सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की है। ओडिशा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की है। ओडिशा सरकार ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया। बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन ओडिशा में हुआ है। ट्वेल्थ क्वेश्चन इज, भारतीय सेना ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में महिला स्नो क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया? So correct answer is D Jammu Kashmir. Thirteenth question is, निजी कंपनियों द्वारा भारत का पहला हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया गया? So correct answer is C Tamil Nadu. Tamil Nadu के गवर्नर आर एन रवि हैं और मुख्यमंत्री एम के स्टालिन हैं। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है और यहाँ पर तमिल भाषा बोली जाती है। फोर्टीन क्वेश्चन इज, संसद रत्न पुरस्कार समारोह का तेरहवां संस्करण कहाँ होगा? So correct answer is D New Delhi.
फिफ्टींथ क्वेश्चन इज़, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत सरकार और किस देश के बीच हवाई सेवा समझौते पर हस्ताक्षर को मंजूरी दे दी है? So correct answer is B, Guyana. Guyana की कैपिटल जॉर्ज टाउन है और यहाँ की करेंसी गुयाना डॉलर है और राष्ट्रपति इरफान अली है। Sixteen question is, mobile download speed में भारत कौन से स्थान पर रहा है? So correct answer is C, sixty ninth. Seventeenth question is, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में परमानेंट मिशन राउंड टेबल्स की मेजबानी करेगा? So correct answer is A, Bharat. Eighteenth question is, भारतीय रेलवे 5 अप्रैल 2023 को कहाँ से अपनी भारत गौरव पर्यटक ट्रेन के साथ गुरु कृपा यात्रा शुरू करेगा? So correct answer is D, Lucknow. Nineteenth question is, किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? So correct answer is B, doctor Mahendra Mishra. Bangladesh की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया है। यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया है। राखी कपूर ने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता है। म्यूजिक कंपोजर रिकी केज ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड 2023 जीता है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई एम योह बनी है। अंबिका सुथन मंगड़ ने ओडक्कुझल पुरस्कार जीता है। ट्वेंटियथ क्वेश्चन इज, भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभ्यास डस्लिक कहाँ शुरू हुआ है? So correct answer is A, Uttarakhand. Uttarakhand में नकल विरोधी कानून लागू हुआ है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने 2025 तक राज्य को नशा मुक्त करने की घोषणा की है। ल्यूमिनस द्वारा भारत की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल फैक्ट्री उत्तराखंड में बनाई जाएगी। सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस परेड में उत्तराखंड की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता है। उत्तराखंड सरकार ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला किया है। उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट किया गया। उत्तराखंड ने 9 नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया।
उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेले का शुभारंभ किया। उत्तराखंड के औली मिलिट्री स्टेशन में रक्षा मंत्री ने शस्त्र पूजा की। Thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। Thank you.